दो भाई थे आपस में बहुत प्यार था, खेत अलग-लग थे, आजू-बाजू बड़ा भाई शादी शुदा था, छोटा अकेला, एक बार खेती बहुत अच्छी हुई, अनाज बहुत हुआ, खेत में काम करते करते, बड़े भाई ने बगल के खेत में छोटे भाई को खेत देखने कहकर, खाना खाने चला गया, उसके जाते ही छोटा भाई सोचने लगा, खेती तो अच्छी हुई है, इस बार अनाज भी बहुत हुआ है, मैं तो अकेला हूँ, बड़े भाई की तो ग्रहस्ती है, मेरे लिए तो यह अनाज जरूरत से ज्यादा है, भाईया के साथ ही बड़ा भाई विचार करता है, मेरा ग्रहस्त जीवन तो अच्छे से चल रहा है, भाई को तो अभी ग्रहस्ती जमानी है, उसे जिम्मेदारियां संभालनी है, मैं इतने अनाज का क्या करूंगा, ऐसा विचार कर उसने दस पोरी अनाज छोटे भाई के खेत में डाल दिय दोनों भाईयों के मन में हर्ष था, अनाज उतना का उतना ही था, और हर्ष, सनेह और वातसल्य बढ़ा हुआ था, सोच अच्छी रखेंगे तो प्रेम अपने आप बढ़ेगा, अगर ऐसा प्रेम भाई-भाई में हुआ, तो दुनिया की कोई भी ताकत आपके परिवार को तोड़ नहीं सकती, और ऐसे ही पोस्ट के लिए पेज को फालो जरूर करें.